हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो फ्रेंड्स, आज मैं एक क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये question square root of decimal number का है, यानी कि दशमलव संख्याओं का वर्गमूल कैसे निकालेंगे। तो आइए देखते हैं, हमारे पास एक नंबर है, इसका वर्गमूल कैसे निकालेंगे, और video में अंत तक बने रहिए ताकि आपको अच्छे से समझने में हेल्प हो। तो यहाँ पर हमारे पास जो नंबर है वो है 51.84, इसका हमें स्क्वायर रूट फाइंड करना है। तो देखिए, हमें सबसे पहले क्या करना होता है कि राइट साइड से, दाएं तरफ से दो दो नंबर के पेयर बनाने होते हैं। तो एक पेयर ये बनेगा और एक पेयर ये बनेगा। जो लेफ्ट साइड में होगा, ये लेफ्ट साइड में है, सबसे पहले इसको सॉल्व करेंगे और इसको देखेंगे कि 51 जो है वो किस नंबर के स्क्वायर में आता है। तो अगर आप देखो तो जो 51 होता है, अगर मैं यहाँ पर 6 का स्क्वायर करूँ तो कितना होगा 36, 7 का स्क्वायर करूँ तो कितना होगा 49, 8 का स्क्वायर करूँ तो कितना होगा 64। अब 51 एग्जैक्टली तो किसी नंबर में नहीं आता है, लेकिन देखो इससे तो छोटा ही होगा, इसका मतलब इसमें आएगा, ठीक है। या तो इक्वल वाला ले लेंगे और या तो लेस वाला ले लेंगे, मोर वाला नहीं लेंगे। तो यहाँ पर ये वाला जो नंबर है, जो स्क्वायर है, उसको हमें इसके नीचे राइट करना है, डिविडेंड के नीचे राइट करना है, और ये वाला जो नंबर है इसको हमें डिवाइजर में राइट करना है और उसी प्रकार से क्वोशिएंट में भी राइट करना है। इतना समझ में आ गया? तो फिर इसको माइनस कर लेते हैं। अब ये इससे जाके कर ही लेगा 1, तो 11 हो जाएगा, 11 माइनस 9 बिकम 2 और 4 माइनस 4 बिकम 0। यहाँ पर ये जो क्वोशिएंट होता है यही हमें वापस से यहाँ पर ऐड भी करना होता है, तो हमने यहाँ पर ऐड कर दिया। सबसे पहले यहाँ पर एक नंबर के लिए स्पेस छोड़ देंगे, 7 प्लस 7 हो जाता है आपका 14, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है कि ये जो सेकंड वाला पेयर है इसको हमें यहाँ पे राइट करना है, लेकिन यहाँ पर डेसिमल है तो ये डेसिमल हम पहले यहाँ पर लगा देंगे। अब हम राइट करेंगे 84। ध्यान रखना कभी भी इसको अलग अलग नहीं लिखा जाता है, 84 यानी कि दोनों नंबर को एक साथ लिखा जाता है, क्योंकि हम पेयर लिखते हैं यहाँ पर, ठीक है। अब 14 में हमें कुछ ऐसा करना पड़ेगा कि यहाँ पर 284 आ जाए, इक्वल आ जाए या इससे छोटा आ जाए। तो देखो हम इन दो नंबर को और इन दो नंबर को देखेंगे, यानी कि ये 14 है और ये 28 है। तो 14 का टेबल हम कितनी बार पढ़ें कि 28 आ जाए? 14 का टेबल 2 बार पढ़ेंगे, 14 टू जा 28, तो हो सकता है हमारा कि 2 मल्टीप्लाई करने पर आ जाए आंसर। तो उसके लिए कैसे करेंगे वो मैं बताता हूँ। देखो जैसे यहाँ पर हमने लिखा 14, तो आप देखोगे यहाँ पर एक स्पेस खाली है, उस स्पेस में हम 2 फिल करेंगे और 2 से मल्टीप्लाई भी करेंगे, जो यहाँ पे फिल करना है उसी से मल्टीप्लाई भी करना है। तो जब मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, 2 टू जा 4, 2 4 जा 8, 2 1 जा 2। देखो बिल्कुल एग्जैक्ट आ रहा है। तो मतलब यहाँ पर हम फिल कर देंगे 2 और यहाँ पर फिल कर देंगे 284 और यहाँ पे फिल कर देंगे 2। ठीक है, चूंकि ये माइनस करने पे रिमाइंडर जीरो आ गया तो इसी स्टेप में जो क्वोशिएंट होगा वो हमारे square root का आंसर होगा। इसका मतलब ये है square root of 51.84 is equal to 7.2। ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर होगा, square root of 51.84 is 7.2। तो उम्मीद करता हूं कि इस video में आप लोगों को समझा पाया होऊंगा। अगर video अच्छा लगा है, आपको कुछ समझ में आया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, video को भी लाइक करें और दोस्तों को भी शेयर करें। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।